Books That Speak में आप सभी का स्वागत है। तेसम्मा की प्रिय भैंस सुंदरी लापता है। किसी को नहीं मालूम कि वो कहाँ गई, लेकिन सिपाही Jincy को विश्वास है कि वो उसे ढूंढ निकालेगी। वो पूरा गांव छान मारती है, लोगों से भैंस के बारे में पूछती है और सुराग ढूंढती है। क्या Jincy सुंदरी को ढूंढ पाएगी? संगीत प्रेमी भैंस सुंदरी के गुम होने का रहस्य आखिरकार है क्या? देखते हैं इस कहानी में लापता सुंदरी। Original story Beauty Is Missing by Pratham Books. लिखी है कहानी Priya Kuriyan, चित्रांकन Priya Kuriyan, हिंदी में अनुवाद Prayag Shukla. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. जिस रात सुंदरी खोई, उससे अगली सुबह एरुमन्नूर police थाने से ठहाके सुनाई पड़े। भाई, भैंस का नाम सुंदरी कौन रखता है? इंस्पेक्टर गोपी जोर से हंसा। केवल दो ही लोगों को ये सारा मामला हंसने वाला नहीं लगा। एक तो थी तेसम्मा, जिसकी प्रिय भैंस सुंदरी खो गई थी, और दूसरी थी एरुमन्नूर थाने की नई सिपाही Jincy जोस, जो तुरंत ही सुंदरी को ढूंढने के काम में लग गई। तो बताइए जरा सुंदरी के बारे में, Jincy ने कहा। पहली बात तो यही कि वो सुंदरी है, तेसम्मा ने कहा। पा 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 पी पी पी। सचमुच वो रास्ता जाम कर देने वाली है। जब सुबह उसे दुहा जा रहा होता है तो वो चाहती है कि रेडियो पर उसे पश्चिमी शास्त्रीय संगीत सुनाया जाए। जब वो चर रही होती है तब उसे बॉलीवुड संगीत सुनना पसंद है। जब वो पानी में लोटपोट होती है तो उसे सुनने के लिए चाहिए मधुर मलयाली गीत। यही तो है उसके अपने नियम कायदे, सुंदरी जो है। और रात में वो हमेशा शांत संगीत की धुनें सुनते हुए सोती है। वाह, संगीत की कैसी बेहतरीन पसंद है, Jincy ने सोचा। Jincy ने तय किया कि वो गांव जाकर लोगों से पूछेगी कि किसी ने सुंदरी को देखा है क्या। उसने थोमाचन से पूछा, लेकिन उसने सुंदरी को नहीं देखा।
माफ करना, मैं किसी सुंदरी वुंदरी को नहीं जानता और सच कहूँ तो भैंसें मुझे पसंद ही नहीं है। भाई मैं तो अपनी गाय चंदन कुट्टी को ही पसंद करता हूँ। वो भैंसों की तरह कीचड़ में लोटपोट भी नहीं करती। फिर उसकी भेंट दो बहनों रेमानी और सावित्री से हुई, जो गांव के पास वाले तालाब से लौट रही थी। उन दोनों ने भी सुंदरी को नहीं देखा था। मैंने तेसम्मा से सौ बार कहा है कि वो सुंदरी को खुला ना छोड़ा करे, रेमानी ने कहा। दो चार डंडे मारने से कौन सा वो मर जाएगी, लेकिन नहीं, उसे तो सुंदरी बड़ी कोमल मालूम पड़ती है। हम्म, वैसे उस बेकार सी भैंस को चुराएगा भी कौन? सावित्री ने तो खिखी खिखी करते हुए कहा, <laughs> अगर वो एक सुंदर गाय होती तो मैं उसे चुरा लेती। थोड़ी देर बाद उसकी भेंट एक आदमी से हुई जो अपने ट्रक की मरम्मत करता हुआ लग रहा था और जिससे बहुत शोर हो रहा था। उसके ट्रक से गानों की तेज आवाजें सुनाई पड़ रही थी। Jincy ने तेज आवाज में पूछा, सुनिए, आपने एक काली सुंदर भैंस को इधर-उधर भटकते देखा है क्या? आप मुझसे क्यों पूछ रही है? मैं तो यहाँ नया हूँ, बस अपने ट्रक की मरम्मत कर रहा हूँ। मेरे ट्रक में कटहल भरा हुआ है और ये भैंसें तो बस अपनों से मिलने जुलने को ही सब कुछ मानती है। वो भैंस भी कहीं अपनी सहेलियों के साथ होगी। जो भी हो, जैसा कि मैंने कहा, मैं ऐसी भैंस के बारे में जानूंगा भी क्यों जो रेडियो सुनने की शौकीन हो। आज बारिश हो सकती है, क्या आपको भी लगता है कि बारिश होगी? मुझे तो लगता है होगी। Jincy आगे बढ़ ली। Jincy ने साइकिल पर सारा एरुम्मनूर छान मारा, लेकिन उसे सफलता न मिली। अफसोस, मैंने किसी भैंस को नहीं देखा। रात में कहीं चली गई? लगता है उसको कसाई बाजार में ले जाकर किसी ने बेच दिया है। हो सकता है उसने निकल भागने की सोची हो। सुंदरी? मेरी बेटी का नाम भी सुंदरी है। आप उसे ढूंढेगी कैसे? सारी भैंसें एक जैसी ही लगती है। ऐसे कई सारे अलग-अलग जवाब Jincy को गांव में मिले। दुलकुआर इक्का ने भी भैंस को देखा तो नहीं था, लेकिन उसने अपनी चाय की दुकान पर Jincy को वो पोस्टर चिपकाने दिया जो सुंदरी के गुम हो जाने के बारे में था। Jincy थक गई थी। इतने में ही उसे रेडियो की कुछ आवाजें सुनाई दी। घर्र घर्र, टिंग पिंग टन, टुन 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 टिंग ट्विंग ट्रंग Jincy को एक बात सूझी। वो सुंदरी के तबेले की ओर भागी। सुंदरी तो गुम हो गई थी, लेकिन उसी के साथ एक और चीज भी गुम थी। उस रात Jincy कुछ चीजों को दुरुस्त करने के लिए निकली। ट्रक के अंधेरे के बीच जुगनुओं के साथ साथ एक और चीज चमक रही थी। हम्म, Jincy ने सुंदरी को ढूंढ लिया। सुंदरी को चुराने वाले शाजी कट्टपन को तुरंत police थाने ले जाया गया। तेसम्मा ने पूछा, Jincy, तुमने चोरी का पता कैसे लगाया? सीधी सी बात है, शाजी ने कहा कि उसने कोई ऐसी भैंस नहीं देखी जो रेडियो सुनती हो। मैंने तो उसे ये नहीं बताया था कि सुंदरी रेडियो सुनती है। शाजी ने सुंदरी को इसलिए चुराया कि वो उसे चुरा कर दूसरे गांव में कसाई को बेच देगा, लेकिन चीजें उसकी योजना के मुताबिक नहीं हुई। शाजी ने बड़ी कोशिश की कि वो सुंदरी को उसकी जगह से बाहर निकाले, लेकिन सुंदरी टस से मस नहीं हुई। इस पर शाजी ने सोचा कि वो रेडियो को ही क्यों न चुरा ले। वो ये देखकर खुश हो गया कि सुंदरी रेडियो के बिना एक पल भी नहीं रह सकती। जो ही वो रेडियो लेकर चला, सुंदरी भी उसके पीछे पीछे चल पड़ी और जहां ट्रक मरम्मत के लिए खड़ा था वहां तक पहुंच गई। तेसम्मा सुंदरी को पाकर खुश हो गई। इंस्पेक्टर गोपी ने कहा, भाई मानना पड़ेगा, सुंदरी सचमुच सुंदरी है। सुंदरी और अन्य भैंसें। भैंसें बुद्धिमान होती है। उन्हें अपनी जैसी भैंसों के साथ घूमना फिरना, दोस्ती गांठना अच्छा लगता है। उन्हें अक्सर कीचड़ में लोटपोट करते हुए पाया जाता है। कभी-कभी वे धूल में मस्ती करती है, जिससे कि धूप में होने वाली तपन से और कीड़े मकोड़ों के काटने से वे अपनी मुलायम त्वचा को बचा सके। उन्हें चरना अच्छा लगता है, घूमना फिरना भी। शोध से ये भी पता चला है कि वो मंद संगीत सुनना अधिक पसंद करती है। इससे उनका तनाव कम होता है और सुकून भी मिलता है। और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए YouTube और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पे Books That Speak को ढूंढना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे। बाय बाय, शुक्रिया।